हेलो दोस्तों, आज और एक नए तरीके से roti का इस्तेमाल करना बता, जिसमें आप ताज़ा roti भी ले सकती है या फिर ठंडी roti भी ले सकती हैं। तो बच्चों की फरमाइश पर मैं kurkure बनाऊंगी रोटियों के। तो इसमें मैं सब्ज़ी नहीं डालूँगी। मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। तो जीरा, राई और सौंफ तेल के अंदर डाल दिया है। और इस recipi में मैं सब्ज़ी का इस्तेमाल नहीं करूँगी। और रोटियों को मैंने काट लिया है। इसे आप जो चाहिए शेप दे सकते हो। कैंची से लंबे टुकड़े भी कर सकते हो, हाथ से भी तोड़ के बना सकते हो, जो आपको अच्छा लगे वो कर लीजिए। और रोटियों को अच्छी तरह से तेल में मिला देंगे और इसे दो मिनट तक के लिए पकाएंगे। और टुकड़ों का भी कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च, जो आपको अच्छा लगे उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। और एक चम्मच हल्दी पाउडर और नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार। और इन सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। और अगर आपके पास गरम मसाला हो या पान मेथी हो वो भी आप डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें नहीं डालूँगी। और देखो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो तैयार है हमारे kurkure. तो दोस्तों ऐसे kurkure आप भी घर पर बनाना ट्राई करना। तो दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर लिखना। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।